पिक्चर में डुअल रोल्स तो हम सबने देखा है, एक एक्टर दो रोल्स, कभी राम तो कभी श्याम। आज देखेंगे हम डुअल रोल Radiation का, कभी वेव तो कभी पार्टिकल। हेलो एवरीवन, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आज मैं लेकर आई हूं class 12 physics dual nature of Radiation and Matter का वन शॉट वीडियो। हमेशा की तरह खत्म करेंगे इस पूरे लेसन को सिर्फ एक वीडियो में, और इस एक वीडियो को देखने के बाद आपके कॉन्सेप्ट्स होंगे क्रिस्टल क्लियर। तो मैं हूं Roshni from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप पढ़ सकते हैं physics, chemistry, mathematics, biology absolutely for free at LearnoHub dot com. So तैयार हैं सभी लोग? Let's get started. तो बच्चों, पिछले कुछ लेसन्स में, पिछले कुछ टॉपिक्स में हमने पढ़ाई करी लाइट के बारे में। हमने पढ़ा वेव ऑप्टिक्स, रे ऑप्टिक्स, हमने पढ़ा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, और हर जगह हमने लाइट यानी कि Radiation को देखा एक वेव के नज़रिए से, राइट right? हमने कई सारे कॉन्सेप्ट्स और कई सारे प्रिंसिपल्स के बारे में पढ़ा, जैसे कि हमने पढ़ा Maxwell's theory of electromagnetic waves, हमने पढ़ा हाइगन्स प्रिंसिपल, हमने पढ़ा इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन, और ये जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं ये सारे कॉन्सेप्ट एम्फसाइज करते हैं on the wave nature of light, है ना। ये सभी कहते हैं कि भाई लाइट क्या है, लाइट एक वेव है, Radiation क्या है, एक वेव है, है ना। तो भाई अगर ऐसा है तो इसका तो साफ-साफ यही मतलब निकलता है कि कोई भी फेनोमेनन जो लाइट एग्जिबिट करता है, जो लाइट के साथ होता है, जो Radiation के साथ होता है, वो सब कुछ हम वेव थ्योरी से एक्सप्लेन कर पाएंगे, करेक्ट। इसका तो यही मतलब है ना कि भाई Radiation अगर वेव ही है तो Radiation के साथ जितनी भी फेनोमेनन हो रही हैं उनको हम वेव थ्योरी से एक्सप्लेन कर ही पाएंगे। लेकिन यहीं पे है कहानी में ट्विस्ट। आज इस लेसन के अंदर हम कुछ ऐसे फेनोमेनन के बारे में बात करेंगे जो लाइट के साथ होती है, जो लाइट एग्जिबिट करती है, लेकिन उन्हें हम वेव थ्योरी ऑफ लाइट से एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं। And that is where comes into picture the particle theory of light. और यहीं पर शुरू हो जाता है Radiation का डबल रोल, कभी पार्टिकल नेचर तो कभी वेव नेचर। तो जिन दिनों Dual nature of Radiation एक हॉट टॉपिक था, उन्हीं दिनों दूसरी तरफ कुछ ऐसे साइंटिस्ट थे जो कुछ डिस्कवरीज में बिजी थे, राइट right? और ऐसी ही एक बहुत ही महत्वपूर्ण डिस्कवरी थी the discovery of electron. Yes, electron एक बहुत क्रूशियल रोल यहां पर प्ले करेगा, ठीक है। तो चलो पहले सुनते हैं Electron के डिस्कवरी की कहानी, शॉर्ट में सुनेंगे, ठीक है। 1870 के आसपास विलियम क्रुक्स नाम के एक साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया कैथोड रेज। तो ये स्टडी कर रहे थे डिस्चार्ज थ्रू गैसेस, जिसके दौरान उन्होंने नोटिस किया कि एनोड जो कि पॉजिटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रोड होता है उसमें कुछ फ्लोरोसेंट ग्लो है, ठीक है। तो उन्होंने फाइंड आउट किया कि कुछ ऐसे रेडिएशंस थे जो कैथोड एमिट कर रहे थे और जो एनोड तक पहुंच रहे थे, तो इसीलिए उन्होंने उनका नाम रख दिया कैथोड रेज, because ये radiations were emitted by the cathode. उन्होंने ये भी ऑब्जर्व किया कि ये जो रेडिएशंस थे ये लो प्रेशर और इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने पे एमिट हो रहे थे, ठीक है।
अब फर्दर कुछ सालों के बाद एक और साइंटिस्ट आई जे जे थॉम्सन, जिन्होंने कैलकुलेट किया कैथोड रेज का चार्ज बाय मास रेशियो। तो उन्होंने भी एक सिमिलर अरेंजमेंट यूज किया, बट इन्होंने क्या किया कि इन्होंने परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया। तो इस टाइम तक लोगों को ये एग्जैक्टली पता नहीं था कि यार कैथोड रेज किस चीज़ से बनी हुई हैं, मतलब कैथोड रेज के अंदर किस तरह के पार्टिकल्स हैं, राइट। बट लोगों ने इतना तो अंदाज़ा लगा लिया था कि यार कैथोड रेज अगर पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पे आके जमा हो रहा है, इसका मतलब कैथोड रेज के अंदर कोई तो नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स है, तभी तो वो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। फाइनली जे जे थॉम्सन ने 1897 में कैथोड रे पार्टिकल्स को नामकरण कर दिया और उन्हें कहा इलेक्ट्रॉन्स। तो यस, इसी वजह से जब कोई आपसे पूछता है हु डिस्कवर्ड Electron, तो आप क्या कहते हो? जे जे थॉम्सन, क्योंकि 1897 में थॉम्सन जी ने डिस्कवर किया था इलेक्ट्रॉन्स को। ठीक है, कहानी यहाँ खत्म नहीं होती है, इसके बाद भी कई एक्सपेरिमेंट्स हुए। जैसे कि 1913 के आसपास मिलिकन नाम के एक साइंटिस्ट ने एक बहुत ही पॉपुलर एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया जिसे कहा जाता है मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट। इस एक्सपेरिमेंट के दौरान मिलिकन एक ऑयल ड्रॉप पे कितना चार्ज है ये कैलकुलेट करना चाह रहे थे। ठीक है, उन्होंने ये फाइंड आउट किया कि एक ऑयल ड्रॉप पे जितना चार्ज है that is an integral multiple of a fundamental charge. ठीक है, इंटीग्रल मल्टीपल समझते हो ना, जैसे मान लो एक फंडामेंटल चार्ज है ई, तो ऑयल ड्रॉप पे जो चार्ज है that is n times E, where n क्या है, is an integer. ठीक है, मतलब it is an integral multiple of a fundamental charge. In fact बाद में जाके मिलिकन ने बताया कि ये जो फंडामेंटल चार्ज है this is nothing but the charge on an electron. तो ये जो सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए गए, चाहे मिलिकन ने परफॉर्म किया या थॉम्सन ने परफॉर्म किया, इन सारे एक्सपेरिमेंट्स के कुछ कंक्लूजन निकल कर आए। पहला कंक्लूजन ये था कि Electron जो है ये negatively charged fundamental constituent of matter है। नेगेटिवली चार्ज्ड से साफ साफ प्रूफ हो गया था क्योंकि ये जो पार्टिकल्स थे ये कहां पर आके कलेक्ट हो रहे थे, एनोड पर, विच एक्चुअली मेंट कि ये खुद नेगेटिवली चार्ज होंगे तभी ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ आ रहे थे। दूसरा, Electron is the elementary charge that is E whose value is 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. मतलब Electron के ऊपर जो चार्ज होता है वो चार्ज एक फिक्स चार्ज होता है, ठीक है, जिसकी ये वैल्यू होती है। And thirdly electric charges quantize. बोलने का मतलब है कोई भी चार्ज किसी भी ऑब्जेक्ट पे जितना भी चार्ज हो वो हमेशा इस फंडामेंटल चार्ज का इंटीग्रल मल्टीपल ही होता है। इनफैक्ट मैथमेटिकली अगर हम बोले क्वांटाइजेशन के बारे में तो Q is equal to N E, मतलब E जो चार्ज है that is the charge on an electron, इसका integral multiple n times, where n is an integer, so n times of E ही किस कोई भी चार्ज जो है that will be n times of E. ठीक है, चाहे वो चार्ज एक ऑयल ड्रॉप पर हो, चाहे वो चार्ज किसी और पार्टिकल पे हो, but all the charges that exist they are all integral multiple of the charge on an electron. And finally electron के ऊपर होता है इसका एक स्पेसिफिक चार्ज। स्पेसिफिक चार्ज बोले तो charge by mass ratio of electron, E by M, whose value is 1.76 into 10 to the power 11 coulomb per kg.
तो ये सारे ऑब्जर्वेशंस, ये सारे जो कंक्लूजन है, ये हमें कहाँ से मिले? ये जो सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म हुए थे वहाँ से मिले। तो बच्चों यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका डिस्कशन शुरू हो रहा है, and that is electron emission. तो अब तो समझ में आ ही गया होगा कि भाई मैम इतनी देर से Electron की डिस्कवरी की कहानी क्यों सुना रही थी, है ना, क्योंकि Electron Emission एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसी के ऊपर बेस करके हम बात करेंगे Photoelectric effect की, और उसके ऊपर बेस करके हम बात करेंगे dual nature of radiation and matter की। ठीक है, तो चलो फिलहाल Electron Emission पे फोकस करेंगे। नाम हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, Electron Emission, नाम से क्या पता चल रहा है कि Electron एमिट हो रहा है, राइट, Electron निकल रहा है। कहां से? Phenomenon of emission of electrons from the surface of a metal by applying external energy. ठीक है, मतलब मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स का निकलना, कैसे? बाय अप्लाइंग एक्सटर्नल एनर्जी। ठीक है, दो बातें हैं यहाँ पे, एक तो मेटल के सरफेस से Electron निकला, कैसे निकला? एक्सटर्नल एनर्जी दे के। बोलने का मतलब है मेटल के अंदर Electron है, सिचुएशन कैसा है? कुछ ऐसा है, लेट अस से ये पॉजिटिवली चार्ज्ड न्यूक्लियस है, अब इसके बाहर इस तरह के ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं, तो लेट्स से ये एक Electron है फॉर एग्जाम्पल। ठीक है, अब ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे घूम ही क्यों रहा है? क्योंकि न्यूक्लियस जो कि पॉजिटिवली चार्ज्ड है उसने इसे पकड़ रखा है, मतलब वो मेटल जो है वो चाहता है कि Electron उसके पास रहे। ठीक है, तो डू you think इस Electron को यहाँ से निकाल लाना बहुत आसान होगा? बिल्कुल नहीं होगा। इट इज लाइक कि आप एक हॉस्टल में रहते हो और उस हॉस्टल का जो वार्डन है वो बहुत स्ट्रिक्ट है, तो वो बच्चों को ऐसे ही बाहर घूमने घामने के लिए जाने नहीं देता है, अलाउ नहीं करता है। ठीक है, तो अब अगर इस हॉस्टल में रहने वाले, ये एक हॉस्टल है जिसमें ये Electron एक बच्चा है, अब इस Electron को अगर उस हॉस्टल से निकालना है तो क्या करना पड़ेगा? You will have to give some बहाना, और वो बहाना भी ऐसा होना चाहिए कि वो वार्डन कन्विंस हो जाए। अब वार्डन को जाके बोलोगे कि भाई मुझे मूवी देखनी है, इसे मुझे मेरे साथ जाने दो, तो क्या वो छोड़ेगा जब इतना स्ट्रिक्ट वार्डन है? नहीं छोड़ेगा, राइट। तो आपका जो बहाना है वो भी ऐसा होना चाहिए कि वार्डन को लगे कि हाँ भाई ज़रूरी है, चलो जाने देते हैं बच्चों को, है ना, समझ रहे हो बात को? ठीक उसी तरीके से अगर इस Electron को इस मेटल के सरफेस से बाहर आना है तो हमें क्या देना पड़ेगा? बाहर से एक्सटर्नल एनर्जी देनी पड़ेगी। क्योंकि मान लो एक बार के लिए कि भाई बच्चा हल्का सा बाहर निकल भी गया तो क्या होगा? जैसे ही Electron निकला तो मेटल क्या होगा? पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा, उसे Electron की तलाश रहेगी, देखेगा आसपास, अच्छा जो निक-, Electron निकला था वो तो पास में ही है, चलो वापस खींच लिया उसे, है ना। तो इसका मतलब ये जो एनर्जी, जो एक्सटर्नल एनर्जी हमें अप्लाई करनी है, ये एक्सटर्नल एनर्जी ये जो मेटल का और Electron का जो अट्रैक्शन है उससे अधिक होनी चाहिए, राइट। मेटल जितने अट्रैक्शन से Electron को अपने पास रख रहा है उससे ज़्यादा एनर्जी से तुम्हें Electron को बाहर खींचना पड़ेगा, तभी वो Electron एमिट होगा। और इस तरह के एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को हम कहते हैं Electron Emission.
क्लियर हो गई कहानी? I am sure clear हो गई होगी। ओके, अब जब हम Electron Emission की कहानी सुनते हैं, यहीं पर हम बात करते हैं एक और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म की, which is work function. Work function क्या होता है? It is the minimum energy required. एक एक शब्द पे फोकस करना है ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आए। Minimum energy required by an electron to escape from the metal surface. मतलब कहानी वही है, बट अब इस Electron को बाहर निकलने के लिए जितनी मिनिमम एनर्जी, कम से कम इतनी एनर्जी चाहिए उसे, राइट? तो उस कम से कम एनर्जी को हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं वर्क फंक्शन। ठीक है, ये याद रखना है बच्चों, क्योंकि आगे जाके जब हम Photoelectric effect की बात करेंगे तो वहां पर मैं अक्सर ही वर्क फंक्शन की बात करूंगी। ठीक है, ओके। इसे डिनोट कैसे करते हैं? इसे हम डिनोट करते हैं फाई नॉट से। ठीक है, इसका यूनिट होता है Electron वोल्ट। Electron वोल्ट बोले तो अगर मैम आप तो कह रहे हो कि ये एनर्जी होती है, work function is minimum energy, तो एनर्जी की यूनिट तो जूल भी होती है, होती है, बिल्कुल होती है, किसने बोला नहीं होती है। Electron वोल्ट बोले तो वन Electron वोल्ट, ठीक है, बोले तो कितना हो गया, एक Electron पे जितना चार्ज है which is 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb into one volt. ठीक है, so this is 1.6 into 10 to the power minus 19 joule. One electron volt is equivalent to इतना जूल ऑफ एनर्जी। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब ये जो वर्क फंक्शन जो प्रॉपर्टी होती है, जो कॉन्सेप्ट होता है, ये डिपेंड करता है on the nature of metal. Very very important बच्चों, ये मेटल के नेचर पे डिपेंड करता है। क्यों? क्योंकि वर्क फंक्शन क्या है, एक Electron को कितनी मिनिमम एनर्जी चाहिए वहां से निकलने के लिए, है ना। तो Electron कहाँ बैठा है? हॉस्टल में बैठा है। हॉस्टल क्या है? मेटल है। अब डिपेंड करेगा कि भाई बच्चे को हॉस्टल से बाहर निकालने के लिए कितना बहाना देना पड़ेगा या कितना पुश चाहिए, ये डिपेंड करता है कि हॉस्टल कैसा है। अगर बड़ा ही लीनियंट सा हॉस्टल है, वार्डन जो है वो ध्यान ही नहीं देता है कि भाई बच्चे हैं नहीं है, कहाँ गए नहीं गए, तो उस केस में तुम्हें इतने बहाने करने की ज़रूरत ही नहीं है। चुपचाप जाओ, आराम से अपने दोस्त को ले आओ निकाल के, करेक्ट। लेकिन अगर हॉस्टल बहुत स्ट्रिक्ट है, वार्डन बहुत स्ट्रिक्ट है, तो वहां पे उस बच्चे को निकाल लाने के लिए तुम्हें बहुत सारे ड्रामे करने पड़ेंगे, राइट। ऐसा करना नहीं कभी यार, बस केमिस्ट्री समझाने के लिए ऐसा करना नहीं है कभी, बट फिजिक्स के इस कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए मैं ये स्टोरी बता रही हूँ, ठीक है। तो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि भाई इस Electron को निकालने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए होगी, ये डिपेंड करेगा कि ये किस मेटल में है, राइट। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है कि work function depends on the nature of the metal. अब Electron Emission के कई प्रोसेसेस होते हैं। प्रोसेस तो क्या, बेसिकली कैसे हम एनर्जी दे रहे हैं Electron को निकालने के लिए, उसके ऊपर बेस करके हम यहाँ पर तीन तरह के Electron Emission की बात करेंगे। जो पहला टाइप है that is thermionic emission. Word पे फोकस करो, थर्मायोनिक। थर्म कहाँ से आया है? थर्मो से। थर्मो बोले तो हीट। तो यहाँ पे हम थर्मल एनर्जी का यूज करते हैं to pull out free electrons from metals. Metals के जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, मेटल्स के बाहर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, उनको खींचने के लिए हम किस तरह की एनर्जी का यूज करते हैं? थर्मल एनर्जी का यूज करते हैं। इसके एप्लीकेशंस देखे जाते हैं थर्मायोनिक कन्वर्टर में। अब थर्मायोनिक कन्वर्टर का डिटेल में हम नहीं जाएंगे, अभी बस आप ये समझो कि ये ये तरह के Electron एमिशंस होते हैं। जो दूसरा टाइप है that is field emission. Again word पे फोकस करो, फील्ड है यहाँ पर, यानी कि हम किसका यूज करते हैं यहाँ पे? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड का यूज करते हैं हम यहाँ पे। Electron को बाहर खींचने के लिए हम स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड का यूज करते हैं और इसका एप्लीकेशन देखा जाता है फील्ड Electron माइक्रोस्कोप में। तीसरा कैटेगरी है photoelectric emission. Photoelectric नाम पे फोकस करो, फोटो वर्ड का मतलब क्या होता है? लाइट, ठीक है। यानी कि यहां पे हम क्या करते हैं, light of suitable frequency is used to pull out free electrons from metal. मतलब यहाँ पे हम लाइट डाल के इलेक्ट्रॉन्स निकालते हैं, कुछ वैसा करते हैं। इनफैक्ट ये जो टॉपिक है इसको हम अभी पूरी तरह से बिल्कुल जड़ से समझेंगे, क्योंकि Photoelectric effect समझना है। तो Photoelectric effect में क्या होता है, फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होता है। इसमें क्या होता है, अभी सारी बातें क्लियर होती जाएंगी, ठीक है। तो इसका एप्लीकेशन हमें कहाँ देखने को मिलता है? Photoelectric emission, जैसे कि इमेज सेंसर्स, जैसे कि गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप, इन सारे जगहों पे हमें फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन देखने को मिलता है। यहाँ डालेंगे हम थोड़ा सा special focus on photoelectric emission. क्यों? क्योंकि इस लेसन का जो सबसे सुपर डुपर इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is photoelectric effect. Yes, तो देखो Photoelectric emission जो है ये पहली बार डिस्कवर हुआ था इन 1887 बाय हेनरिच Hertz. Hertz जो है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के कई एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म कर रहे थे और इन एक्सपेरिमेंट्स को करने के दौरान उन्होंने ऐसा ऑब्जर्व किया कि जो वोल्टेज स्पार्क प्रोड्यूस होता था वो एनहांस हो जाता था जब भी एमिटर प्लेट पे हम अल्ट्रावायोलेट लाइट इल्यूमिनेट करते थे। बोलने का मतलब ये है कि मेटल के सरफेस पे जब लाइट गिराया जा रहा था तो ऐसा लग रहा था जैसे मेटल के सरफेस में से इलेक्ट्रॉन्स निकल के वो फ्लो कर रहे थे, and flow of electrons constitute current, और करंट जहां स्पार्क वहां, राइट। तो बेसिकली हर्ट्ज ने अपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के एक्सपेरिमेंट्स के दौरान बेसिकली ये नोटिस किया कि अगर हम लाइट दे रहे हैं, लाइट को इंसिडेंट कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं करंट फ्लो हो रहा है, राइट। तो पहली बार ये फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन का जो कॉन्सेप्ट है ये सामने आया। तो कुछ इसी टाइम के आसपास अराउंड 1886 से 1902 के बीच में हॉलवॉच एंड लेनार्ड नाम के दो साइंटिस्ट्स Photoelectric emission को काफी डिटेल में इन्वेस्टिगेट कर रहे थे।
उन्होंने ऐसा ऑब्जर्व किया कि अगर एक ऐसा सेटअप हो जिसमें एक इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब हो जिसके अंदर एक एमीटर प्लेट हो और एक कलेक्टर प्लेट हो, और एमीटर प्लेट पे अगर अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस को गिराए जाए, इंसिडेंट किए जाए अल्ट्रावायलेट Radiation को, तो उन्होंने नोटिस किया कि उस सर्किट में से करंट फ्लो करता है। ठीक है, तो इन ऑब्जर्वेशंस के ऊपर बेस करके इन्होंने कुछ कुछ बातें कंक्लूड की। तो इनका पहला कंक्लूजन ये था, जो इंसिडेंट लाइट है, जो लाइट हम इंसिडेंट करते हैं, उस इंसिडेंट लाइट में ये कैपेबिलिटी होती है कि वो मेटल सरफेस में से इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकाल लाए, क्योंकि जब ये इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकाल आए, निकल आएंगे और फ्लो करेंगे तो Electron के फ्लो से क्या होगा, करंट फ्लो करेगा सर्किट में, है ना। तो पहला ऑब्ज-, पहला कंक्लूजन इनका यही था कि ये जो इंसिडेंट लाइट है इसमें इतनी कैपेबिलिटी थी कि ये मेटल के सरफेस में से इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकाल लाए। दूसरा इनका कंक्लूजन ये था कि ये जो पूरा जो करंट फ्लो का जो ये ड्रामा था, <laughs> नॉट ड्रामा, पूरा जो ये करंट फ्लो का जो ये सीन था, ये होता है तभी जब इंसिडेंट लाइट का जो फ्रीक्वेंसी है वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के वैल्यू से ज़्यादा है। बोलने का मतलब ये कि जो इंसिडेंट लाइट है उसकी फ्रीक्वेंसी अगर बहुत कम हो तो उस केस में हमें ये इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है, मतलब उस केस में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो मेटल के सरफेस को छोड़ के बाहर नहीं आते हैं। ओनली when जो फ्रीक्वेंसी है इंसिडेंट लाइट की वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी से अधिक है तभी इलेक्ट्रॉन्स मेटल के सरफेस से बाहर आते हैं और तभी हमें सर्किट में करंट देखने को मिलता है। तो इस मिनिमम फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को नाम दे दिया गया Threshold frequency. तीसरा कंक्लूजन उनका ये भी था कि ये जो Threshold frequency की वैल्यू है ये डिपेंड करता है nature and material of the emitter plate, क्योंकि ये जो एमीटर प्लेट है जिस मेटल के सर्फ, जिस मेटल से बना हुआ है, डिपेंड करता है कौन से मेटल से बना है, लिथियम से बना है, सोडियम से बना है, मैग्नीशियम से बना है, किससे बना हुआ है, राइट। क्यों? क्योंकि अलग-अलग मेटल के अलग-अलग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होंगे, राइट। तो इसीलिए किस मेटल से Electron को निकालना कितना आसान या मुश्किल है उसके ऊपर डिपेंड करेगा, करेक्ट। आप समझ रहे हो ना कि किस मेटल से Electron को निकाल पाना कितना आसान है या कितना मुश्किल है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि भाई हमारी Threshold frequency कितनी होनी चाहिए, राइट। जैसे फॉर एग्जाम्पल let us से कि एक लड़का है रोहित, जो घर से निकलना ही नहीं चाहता है, ठीक है। अब उसको घर से निकालना कितना मुश्किल है वो डिपेंड करेगा, राइट। फॉर एग्जाम्पल हो सकता है कि अगर मैं उसे कहूँ कि भाई अगर तुम घर से बाहर निकलोगे तो मैं तुम्हें एक चॉकलेट दूंगी, ठीक है। अगर उसको घर से निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है तो वो एक चॉकलेट की बात से मान जाएगा, लेकिन मान लो कि उसको घर से निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल है तो सिर्फ एक चॉकलेट से मानेगा वो? बिल्कुल नहीं मानेगा। उस केस में शायद मुझे बोलना पड़ेगा कि यार तुम्हें एक पिक्चर दिखाने के लिए ले जाऊंगी, या फिर बोलना पड़ेगा कि भाई तुम्हें मैं, अ, दस चॉकलेट्स दूंगी, राइट। तो मतलब बेसिकली It will depend on कि उसे घर से निकालना कितना मुश्किल है, उसके बेसिस पे मैं डिसाइड करूंगी कि भाई उसकी Threshold frequency कितनी होगी, मतलब मिनिमम क्या देने से वो घर से निकल जाएगा, है ना। तो सिचुएशन कुछ ऐसा ही होता है यहाँ पर भी कि अलग-अलग मटेरियल में Electron कब निकलेगा वो अलग-अलग होता है, राइट। तो ऑब्वियसली उसी के ऊपर डिपेंड करेगा कि Threshold frequency कितनी होगी, किस फ्रीक्वेंसी के बाद Electron निकलने लग जाएंगे, वो भी अलग-अलग नेचर ऑफ मटेरियल पे डिपेंड करेगा। तो बच्चों कुल मिला के ये पूरी कहानी समझ के हमें क्या समझ में आता है, what is photoelectric effect. Photo मतलब लाइट, इलेक्ट्रिक बोले तो Electron को निकालना और इफेक्ट बोले तो effect. So photoelectric effect क्या होता है? Emission of electrons from a metal by incident electromagnetic radiation. बहुत ही सिंपल है। एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मतलब एक मेटल के सरफेस से Electron का एमिट होना, Electron का निकलना। क्यों निकलना? By incident electromagnetic radiation. जब उसके ऊपर कौन इंसिडेंट होता है, कौन गिरता है? Electromagnetic Radiation. ठीक है, तो इस इफेक्ट को हम कहते हैं Photoelectric effect. ये जो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं इन्हें हम कहते हैं फोटो इलेक्ट्रॉन्स, और इन इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो से जो करंट बनता है उसे हम कहते हैं फोटो करंट। जो मेटल्स ये प्रॉपर्टी एग्जिबिट करते हैं, मतलब जो भी ऐसा मेटल है जिसके ऊपर विजिबल लाइट गिरने से वो इलेक्ट्रॉन्स एमिट करता है, उस तरह के मेटल्स को हम कहते हैं फोटो सेंसिटिव, यानी कि वो लाइट से सेंसिटिव है। उनके ऊपर जैसे ही लाइट गिरा वैसे ही वो क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स को निकाल देंगे, राइट। सो इसीलिए उस तरह के मेटल्स को हम कहते हैं फोटो सेंसिटिव। अब Photoelectric effect को एक्सपेरिमेंटली समझने के लिए सबसे पहले देखना होगा कि भाई एक्सपेरिमेंटल सेटअप कैसा है, है ना। तो ये है हमारा एक्सपेरिमेंटल सेटअप। इसके अंदर क्या क्या है? सबसे पहले तो इसके अंदर है एक इवैक्यूएटेड ट्यूब। ये जो ट्यूब दिख रहा है हमें, ये है हमारा इवैक्यूएटेड ट्यूब। ट्यूब के अंदर क्या है? ट्यूब के अंदर दो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। एक तो एक फोटो सेंसिटिव प्लेट है, दूसरा है एक मेटल प्लेट। ठीक है, देखो यहाँ पे सी लिखा हुआ है। सो ये जो प्लेट है ये कैथोड की तरह काम करता है, जहां ए लिखा है ये दूसरा प्लेट है जो एनोड की तरह काम करता है। ठीक है, देख रहे हो ये जो कैथोड वाला प्लेट है ये फोटो सेंसिटिव प्लेट है। मैंने पहले भी बताया है फोटो सेंसिटिव प्लेट मतलब ये ऐसा प्लेट है जो लाइट से सेंसिटिव है, इसके ऊपर अगर लाइट गिरेगी तो इसमें से इलेक्ट्रॉन्स एमिट होगा। ठीक है, तो ये वाला जो प्लेट है, ये वाला प्लेट को हम कहते हैं एमीटर प्लेट। एमीटर प्लेट क्यों कहते हैं? क्योंकि इस पे लाइट गिरने पे ये इलेक्ट्रॉन्स एमिट करता है, और ये इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे जा पहुंचता है? ये जा पहुंचता है दूसरे वाले मेटल प्लेट में जो कि एनोड है। तो इसीलिए ये वाला जो प्लेट है ये इलेक्ट्रॉन्स को कलेक्ट करता है, इसीलिए इसको हम कलेक्टर प्लेट कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, तो इसको बिल्कुल ध्यान रखना है कि ये एमीटर प्लेट है और वो कलेक्टर प्लेट है, और जो एमीटर प्लेट होता है वो फोटो सेंसिटिव प्लेट होता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या चाहिए हमें? <clears throat> Monochromatic light of short wavelength. अब भाई Photoelectric effect पढ़ रहे हैं तो लाइट फॉल करेगी तो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, तो लाइट तो चाहिए ना। तो ये है हमारा सोर्स ऑफ लाइट, और ये लाइट कौन सी प्लेट पे फॉल करेगा? ऑब्वियसली फोटो सेंसिटिव प्लेट के ऊपर लाइट फॉल करेगा। इसके अलावा वही जो सारे सर्किट्स में होता है, बैटरी, वोल्ट मीटर, एमीटर वगैरह, ठीक है। And that's how we have our experimental setup. अब इसमें होता क्या है, ये लाइट एमीटर प्लेट पे फॉल करता है, चूंकि ये फोटो सेंसिटिव प्लेट है तो लाइट की सूटेबल फ्रीक्वेंसी इस पे फॉल करने पे क्या होता है कि इसमें से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं। इलेक्ट्रॉन्स जब फ्लो करते हैं तो क्या होता है, हमें सर्किट में करंट फ्लो करता हुआ दिखता है, because flow of current is flow of electrons is current, right. तो यहाँ पे हमें सर्किट में करंट फ्लो करता हुआ दिखता है, ठीक है। तो अभी हम लोग आगे के सेक्शंस में ये डिस्कस करेंगे कि ये जो करंट इस सर्किट में फ्लो करता है जिसे हम फोटो करंट कहते हैं, राइट right? तो ये फोटो करंट कौन सी चीज़ों पे डिपेंड करता है? फोटो करंट लाइट की इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है, या लाइट की फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, या फिर इन दोनों प्लेट्स के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है उस पे डिपेंड करता है। तो ये सारी चीज़ें हम एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली इस एक्सपेरिमेंट से जो जो चीज़ें कंक्लूड की गई हम एक एक करके पॉइंट बाय पॉइंट एक एक कंक्लूजन को डिस्कस करेंगे। तो हमारा सबसे पहला कंक्लूजन इस एक्सपेरिमेंट से, ये कंक्लूजन बताता है variation of photo current with intensity of radiation. मतलब जो इंसिडेंट लाइट थी उसके इंटेंसिटी के साथ फोटो करंट का क्या रिलेशन है। सबसे पहले तो इस बात को क्लियर कट कर लो कि भाई फोटो करंट का मतलब जो करंट फ्लो कर रहा है, ऑब्वियसली वो करंट किसकी वजह से फ्लो कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो करने की वजह से। तो फोटो करंट क्या हुआ, photo current is basically number of photo electrons per unit time, ये है फोटो करंट, ठीक है। तो हम लोग नोटिस करते हैं कि जब फ्रीक्वेंसी को फिक्स रख दिया गया, जब potential difference between the two electrodes को फिक्स रख दिया गया और सिर्फ इंटेंसिटी को चेंज किया गया, जो लाइट फॉल कर रही थी एमिटर प्लेट पे उस लाइट के इंटेंसिटी को जैसे जैसे बढ़ाया जा रहा था तो ऐसा देखा जा रहा था जो फोटो करंट है वो भी बढ़ रहा था। And this is how the graph looks like. देखो एकदम लीनियर ग्राफ है, इंटेंसिटी बढ़ रहा है, फोटो करंट भी बढ़ रहा है। तो इससे हम क्या कह सकते हैं कि photo current varies linearly with the intensity of light. Very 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 important बच्चों, ये जो एक एक पॉइंट अब हम डिस्कस करेंगे ये सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनसे आपके एग्जाम्स के क्वेश्चन भी आते हैं। तो photo current is directly proportional to the intensity of incident radiation.
अब डिस्कस करेंगे हम कंक्लूजन नंबर टू, जहां पे हम डिस्कस करेंगे variation of photo current with potential. ठीक है, पोटेंशियल मतलब we will talk about the potential difference between the two plates. इससे पहले कि हम इस वेरिएशन को देखें, सबसे पहले हम दो टर्म्स को समझ लेते हैं, एक पॉजिटिव पोटेंशियल, दूसरा नेगेटिव पोटेंशियल। ठीक है, अभी अभी मैंने क्या बोला, हमारे पास दो प्लेट्स हैं। ठीक है, लेट अस सपोज ये एक प्लेट है which is the emitter plate, ये दूसरा प्लेट है which is the collector plate. बस समझाने के लिए मैं इसको साइड में ड्रॉ कर रही हूँ। ठीक है, तो जब कभी भी मैं बात करती हूँ पॉजिटिव पोटेंशियल की, पॉजिटिव पोटेंशियल का मतलब ये होता है कि जो कलेक्टर है, collector is positive with respect to emitter. ठीक है, मतलब ये जो कलेक्टर है ना, इसका पोटेंशियल ज़्यादा है कंपेयर्ड टू एमिटर। ठीक है, ये मतलब होता है पॉजिटिव पोटेंशियल का। ठीक है, अब चूंकि पॉजिटिव पोटेंशियल का मतलब बता दिया है तो नेगेटिव पोटेंशियल का मतलब आपने गेस ही कर लिया होगा, है ना। तो नेगेटिव पोटेंशियल का मतलब क्या होगा? सिंपल सी बात है, नेगेटिव पोटेंशियल का मतलब होगा कि कलेक्टर जो है that is negative with respect to the emitter. ठीक है, मतलब पॉजिटिव पोटेंशियल जब भी मैं बोलूंगी इसका मतलब कलेक्टर का जो पोटेंशियल है वो हायर है compare to emitter. Negative potential जब भी बोलूंगी इसका मतलब है कलेक्टर का जो पोटेंशियल है that is lesser when compare to the emitter. ठीक है, याद रहेगा सबको, because this is very important. Without this आपको पोटेंशियल के साथ इसका वेरिएशन, फोटो करंट का वेरिएशन समझ नहीं आएगा। ठीक है, तो अब देखते हैं प्लॉट को। तो देखो this is how the graph looks like. तो ग्राफ में अब देखो ये positive potential, retarding potential, retarding potential बोले तो नेगेटिव पोटेंशियल। ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, ग्राफ में क्या दिख रहा है, ग्राफ में दिख रहा है photo current increases with increase in positive potential till the current reaches a saturation value. पहले हम सिर्फ पॉजिटिव पोटेंशियल की बात करेंगे। तो पॉजिटिव पोटेंशियल पे अगर ध्यान से देखो तो देखो स्टार्टिंग में जो है ना ये बढ़ रहा था थोड़ा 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 थोड़ा, जैसे जैसे पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ रहा था वैसे वैसे करंट बढ़ रहा था, बट उसके बाद जो है ये वैल्यू एक स्टैग्नेंट वैल्यू पे आ पहुंचती है। This is the saturation value, मतलब इससे ज़्यादा जो है फोटो करंट बढ़ नहीं रही है। तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं सैचुरेशन करंट। ठीक है, सैचुरेशन करंट, इसका मतलब क्या हुआ कि करंट की वैल्यू अब फर्दर नहीं बढ़ेगी, तुम चाहे पॉजिटिव पोटेंशियल जितना मर्जी बढ़ा दो। बट ऐसा क्यों हो रहा था?
वो सेटअप याद है? सेटअप को एक बार फिर से रिकॉल करो। सेटअप हमारा कुछ ऐसा था कि एमीटर पे लाइट इंसिडेंट होता था और यहाँ से फिर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एमिट होते थे और ये इलेक्ट्रॉन जो है ये कलेक्टर की तरफ जाते थे, यही होता था, राइट। अब मैंने बोला कि यार अगर इन दोनों के पोटेंशियल को, अगर पॉजिटिव पोटेंशियल को हम बढ़ाते रहेंगे तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स कलेक्टर पे जाते रहेंगे। ओके, ठीक है। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि देखो जब हम पॉजिटिव पोटेंशियल की बात कर रहे हैं तो हमारा ये जो कलेक्टर है ये ज़्यादा पॉजिटिव है, इलेक्ट्रॉन जो है नेगेटिवली चार्ज है, तो जो ज़्यादा पॉजिटिव है उसकी तरफ खींचा चला जाएगा, तो इधर जाता जाएगा। तो इसी कारण से पॉजिटिव पोटेंशियल में, स्टार्टिंग में पॉजिटिव पोटेंशियल में फोटो करंट बढ़ रहा था। सवाल ये उठता है कि उसके बाद ये रुक क्यों जाता है? वो रुक इसलिए जाता है क्योंकि अब ये जो एमीटर जो प्लेट है ना, इस फोटो सेंसिटिव प्लेट में भी ऐसा तो है नहीं कि भाई इनफाइनाइट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, एक फिक्स्ड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ही ये एमिट कर सकता है, right, based on the nature of the plate. तब क्या हुआ कि जितने इसके पास थे, इसके पास जितने पैसे थे वो इसने खर्च कर दिए हैं। अब चाहे आप इसको डंडा दिखाओ, इसको डांटो, मारो, पीटो, इसके पास है ही नहीं तो ये कहाँ से देगा? तो वही वाली सिचुएशन है, इसने अपने सारे इलेक्ट्रॉन्स ऑलरेडी दे दिए हैं, निकल गए हैं। अब भाई आप इसका पोटेंशियल चाहे कितना बढ़ाते रह जाओ, पॉजिटिव पोटेंशियल इसके पास है ही नहीं तो कहाँ से आएंगे? तो उसी वजह से एक पॉइंट पर जाके जो करंट की वैल्यू है वो सैचुरेट कर जाती है, उसके बाद और फोटो इलेक्ट्रॉन्स एमिट नहीं होते। मतलब बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स एमिट हो रहे हैं बट वो और बढ़ नहीं रहे हैं, right. The number of photo electrons emitted per unit time वो और बढ़ नहीं रहा है, and that is why we reach the saturation value. समझ आई बात? ग्रेट। अब बात करेंगे हम नेगेटिव पोटेंशियल की। तो नेगेटिव पोटेंशियल के साथ क्या होता है? Photo current decreases with increase in retarding potential till it becomes zero. मतलब अब फोकस करो ग्राफ पे, सिर्फ नेगेटिव पोटेंशियल पे फोकस करो। मतलब इस पॉइंट के बाद से क्या हो रहा है, देखो ड्रॉप हो रहा है, ड्रॉप हो रहा है, जैसे जैसे नेगेटिव पोटेंशियल बढ़ रहा है वैसे वैसे ये ड्रॉप हो रहा है, ड्रॉप हो रहा है, फाइनली ये जीरो हो जा रहा है, राइट। सबसे पहले समझेंगे कि ये ड्रॉप क्यों हो रहा है। ड्रॉप इसलिए हो रहा है, जब हम नेगेटिव पोटेंशियल की बात कर रहे हैं, इसका मतलब जो हमारा कलेक्टर प्लेट है ये ज़्यादा नेगेटिव है compare to the emitter plate, है ना। अब हमारा ये Photoelectric effect का फंडा क्या था कि यहाँ पे लाइट गिरेगा तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स निकल के इस तरफ आएंगे, बट भाई देखो ना ये भी नेगेटिवली चार्ज है और ये भी नेगेटिव है फिलहाल, तो काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो रिपल्शन की वजह से वो जाएंगे ही नहीं, राइट। तो बेसिकली आपका जो number of electrons reaching the collector plate per unit time वो तो घट गया, राइट। तो इस वजह से क्या हो रहा है, आपका फोटो करंट घट रहा है। अब आप पूछोगे कि तो फिर फोटो करंट है ही क्यों, क्योंकि कोई भी इलेक्ट्रॉन को नहीं जाना चाहिए उसकी तरफ, लेकिन कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ तक पहुंच जाते हैं, इवन दो ये नेगेटिव पोटेंशियल पे है, बट स्टिल कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन्स, कुछ वैसे इलेक्ट्रॉन्स जिनके पास बहुत ज़्यादा एनर्जी है, वो जो बहुत ही हाई वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हैं, वैसे कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ तक पहुँच जाते हैं। इस वजह से हमारे पास थोड़ा बहुत फोटो करंट है, बट जैसे जैसे हम नेगेटिव पोटेंशियल को बढ़ाते चले जाएंगे, इसका मतलब ये जो कलेक्टर प्लेट है इसका नेगेटिविटी और बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, तो क्या होगा, जितने केपेबल इलेक्ट्रॉन्स थे कि भाई थोड़े बहुत जो पहुंच रहे थे, लेट लेट अस सपोज कि स्टार्टिंग में 100 इलेक्ट्रॉन्स पहुंच पा रहे थे कलेक्टर प्लेट तक, बट हमने इसका नेगेटिव पोटेंशियल और बढ़ा दिया, अब सिर्फ 70 पहुंच पा रहे, हमने नेगेटिव पोटेंशियल और बढ़ा दिया, फिर सिर्फ 40 पहुंच पा रहे, राइट। ऐसे करते करते अगर हम इसका नेगेटिव पोटेंशियल बढ़ाते चले जाएंगे, एक ऐसा पॉइंट आएगा जब एक भी इलेक्ट्रॉन कलेक्टर प्लेट तक नहीं पहुंच पाएगा। जब एक भी इलेक्ट्रॉन कलेक्टर प्लेट तक पहुंच ही नहीं पाएगा तो क्या होगा, फोटो करंट जीरो होगा, right. And that is the reason जब आप नेगेटिव पोटेंशियल को बढ़ाते चले जाते हो तो पोटेंशियल को आप जब इतना बढ़ा देते हो कि फोटो करंट जीरो हो जाता है, उस पॉइंट पर जो पोटेंशियल की वैल्यू होती है उसे हम कहते हैं Stopping Potential. क्यों? क्योंकि वो पोटेंशियल की वैल्यू ऐसी है कि उसने फोटो करंट को स्टॉप ही कर दिया है, right. So this value is called stopping potential. ठीक है, घबराना नहीं है, Stopping Potential के बारे में अभी हम और ढेर सारी बातें करने वाले हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, Stopping Potential क्या है? It is the minimum negative potential V naught that is given to the plate A for which the photo current becomes zero. मतलब ये वो नेगेटिव पोटेंशियल है, minimum negative potential. Plate A बोले तो कौन सा प्लेट, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कलेक्टर प्लेट की। तो कलेक्टर प्लेट के जिस नेगेटिव पोटेंशियल पे, कलेक्टर प्लेट का ऐसा नेगेटिव पोटेंशियल जब इलेक्ट्रॉन कलेक्टर प्लेट पे अब पहुंच ही ना पाए, उनका पहुंच पाना बंद हो जाए, तो उस पोटेंशियल को हम कहते हैं Stopping Potential. तो इसका मतलब है, जैसे कि मैं बता रही थी उसके पहले तक जब नेगेटिव पोटेंशियल थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा था तो भाई चलो सारे नहीं भी तो कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन्स कलेक्टर प्लेट तक पहुंच पा रहे थे, राइट। बट वो कौन से इलेक्ट्रॉन्स थे जो पहुंच पा रहे थे, जो हाईली एनर्जेटिक थे, जिनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा थी, राइट। बट अब हमने क्या किया कि भाई कलेक्टर प्लेट का जो पोटेंशियल था ना, उस पोटेंशियल को हमने बहुत ज़्यादा नेगेटिव कर दिया। तो क्या हो गया, जो मोस्ट एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन था ना वो भी अब हार मान गया। मोस्ट एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन भी बोला कि भाई मैं भी नहीं पहुंच पाऊंगा कलेक्टर प्लेट पे, है ना। तो इसका मतलब यहाँ से हमें एक चीज़ और पता चलती है कि जो मोस्ट एनर्जेटिक फोटो इलेक्ट्रॉन होता है उसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, आप बताओ मुझे। क्योंकि जब आप Stopping Potential पे जा रहे हो एग्जैक्टली उसी पॉइंट से वो बोलता है कि भाई अब मैं कलेक्टर प्लेट पे नहीं पहुंच पाऊंगा, यानी कि Stopping Potential का जो कॉरेस्पॉन्डिंग काइनेटिक एनर्जी है उसके पास उतनी ही काइनेटिक एनर्जी है, उससे ज़्यादा नहीं है। तो इसीलिए मोस्ट एनर्जेटिक फोटो इलेक्ट्रॉन का मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होगा charge of the electron into the potential का वैल्यू। बच्चों इस फॉर्मूले को दिमाग में डाल लो, रटो नहीं, दिमाग में डाल लो, क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत तरह के कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस भी आपको पूछे जाते हैं।
ठीक है, बात समझ में आई? तो ये हो गया maximum kinetic energy of the photo electron. ठीक है, Stopping Potential को कट ऑफ पोटेंशियल भी कहा जाता है। ठीक है, किसी भी एक गिवन फ्रीक्वेंसी के लिए, मतलब जो इंसिडेंट Radiation है उसके एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के लिए stopping potential is independent of intensity. Stopping potential को इंटेंसिटी से कोई मतलब नहीं है। ठीक है, मतलब कि, किस पोटेंशियल पे फोटो करंट जीरो हो जाएगा, राइट, इस कॉन्सेप्ट को, इस बात से कोई मतलब नहीं है कि जो Radiation फॉल किया था एमिटर प्लेट पे उसकी इंटेंसिटी कितनी थी। ठीक है, याद रखना है, ये सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका मतलब है जो हमारा Stopping Potential है और जो हमारा इंटेंसिटी है, इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, they are independent of each other. ठीक है, ओके। इसके अलावा फिर ये किस पे डिपेंडेंट है, जो Stopping Potential है ये किस चीज़ पे डिपेंडेंट है? ये फ्रीक्वेंसी पे डिपेंडेंट है, न्यू फ्रीक्वेंसी यानी कि न्यू पे डिपेंडेंट है। और किस पे डिपेंडेंट है? ये material of the emitter plate पे डिपेंडेंट है। Now this is very logical, right? Emitter plate का जो मटेरियल है उस पे तो ये डिपेंड करेगा ही ना भाई, क्योंकि Stopping Potential क्या बताता है कि किस पॉइंट पर फोटो इलेक्ट्रॉन्स अब और कलेक्टर प्लेट तक नहीं आ पाएँगे। तो फोटो इलेक्ट्रॉन्स में कितनी एनर्जी है ये कैसे पता चलेगा? एमिटर प्लेट के नेचर पे, क्योंकि एमिटर प्लेट जिस चीज़ का बना है भाई, मतलब जिस मेटल का बना है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसा है, उसमें इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी कैसी है, ये सारी चीज़ों पे डिपेंड करेगा, राइट। तो इसीलिए Stopping Potential फ्रीक्वेंसी और material of the emitter plate पे डिपेंड करेगा। ठीक है, अब इसको ग्राफिकली देखते हैं। तो अगर हम ग्राफिकली नोट करें तो हम क्या देख रहे हैं, this is photo current Y axis पे और एक्स एक्सिस पे क्या है, पोटेंशियल। हाँ, तो यहाँ पे देखो तीन डिफरेंट ग्राफ्स हैं for three different values of intensities of incident radiation, I one, I two, I three. So I three बहुत ज़्यादा है, I one बहुत कम है। तो तीन अलग-अलग इंटेंसिटी के वैल्यू के लिए जो प्लॉट हमें मिला है उसमें खास बात यह है कि तीनों प्लॉट का जो Stopping Potential, तीनों प्लॉट का जो Stopping Potential वाला पॉइंट है दैट इज द सेम। तो ये ग्राफ ये क्लियरली प्रूव कर रहा है कि जो Stopping Potential है that is independent of the intensity of the incident radiation. तो चलो आगे बढ़ते हैं अब हम कंक्लूजन नंबर थ्री की तरफ। तो फोटो करंट का जो डिपेंडेंसी है ये इंटेंसिटी के साथ हमने देख लिया, ये पोटेंशियल के साथ हमने देख लिया, बचा तीसरा फैक्टर जो कि है frequency of the incident light. और इसको कैसे समझेंगे, इस ग्राफ से। ग्राफ को देखो और उसके बाद आप खुद, खुद मुझे बताओ कि ये ग्राफ क्या कह रहा है। देखो ग्राफ कह रहा है कि भाई तीन ग्राफ्स प्लॉट किए गए हैं, ठीक है, for three different frequencies, nu one, nu two and nu three. तीन डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज के लिए तीन ग्राफ प्लॉट किए गए हैं। अब आप मुझे बताओ तीनों का फोटो करंट का कैसा सीन है। ध्यान से देखो कि तीनों का जो सैचुरेशन करंट है ना, that is just the same.
जिससे क्या प्रूव होता है कि सैचुरेशन करंट को फ्रीक्वेंसी की वैल्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, which actually means that photo current is independent of frequency of incident radiation. तो बच्चों देखो, ये ना छोटी-छोटी जो रिलेशनशिप्स है ना, कई बार बड़ी कंफ्यूजिंग होती है याद रखनी, but let me just give you a recap ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो इसका मतलब अभी तक हमने क्या सीखा कि फोटो करंट इंटेंसिटी से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जितना ज़्यादा इंटेंसिटी उतना ज़्यादा फोटो करंट। लेकिन फोटो करंट फ्रीक्वेंसी से इंडिपेंडेंट है, फ्रीक्वेंसी से कोई मतलब नहीं है फोटो करंट को, ठीक है। लेकिन वहीं जब हमने Stopping Potential की बात की थी तो उसका सीन बिल्कुल उल्टा था। Stopping Potential फ्रीक्वेंसी पे डिपेंडेंट है, लेकिन Stopping Potential इंटेंसिटी के इंडिपेंडेंट है, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होने का, ठीक है। फिलहाल हम बात कर रहे हैं फोटो करंट की, किसके साथ कंसिडर कर रहे हैं, फ्रीक्वेंसी का क्या फर्क पड़ता है फोटो करंट पे। तो फ्रीक्वेंसी का भैया कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इसके अलावा हमने ये देखा कि ये जो पूरा जो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन है ना, ये होना शुरू ही होता है जब फ्रीक्वेंसी एक पर्टिकुलर वैल्यू तक पहुंचे, राइट। मतलब फ्रीक्वेंसी के एक पर्टिकुलर वैल्यू के नीचे फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होता ही नहीं है, तो उस वैल्यू को हम कहते हैं Threshold frequency, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं, Threshold frequency, and this is very important. इसके नीचे फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होगा ही नहीं, ऐसा भी देखा गया। तो अगर हम इस ग्राफ को देखें तो देखो जो ये प्लॉट किसके किसके बीच में है, Stopping Potential यानी कि we not, और इधर है फ्रीक्वेंसी यानी कि न्यू। अभी अभी मैंने बताया था कि Stopping Potential फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, बट Stopping Potential इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं करता है। लेकिन फोटो करंट इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है और फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। तो अगर Stopping Potential और फ्रीक्वेंसी का ग्राफ देखो तो आप देखो लीनियर है, मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा तो Stopping Potential बढ़ेगा, बट देखो फ्रीक्वेंसी यहाँ से बढ़ना शुरू हुआ है, तो ये वाला जो पॉइंट है ना, ये वो पॉइंट है जहाँ से फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होना शुरू हो रहा है, उससे पहले फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन हो ही नहीं रहा है। तो this point corresponds to nu naught, जिसे हम कहते हैं Threshold frequency, ठीक। तो इसका मतलब Threshold frequency क्या होता है, मिनिमम फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी की वो मिनिमम वैल्यू जिसके नीचे, below which photoelectric emission does not occur. तो इसे कट ऑफ फ्रीक्वेंसी भी कहा जाता है, and it varies with metals, which again makes a lot of sense, क्योंकि डिफरेंट मेटल्स का डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन होने की वजह से उनका Electron के साथ जो अट्रैक्शन है वो भी अलग-अलग है, तो इसीलिए कौन किस फ्रीक्वेंसी में Electron देने लगेगा that will vary from metal to metal, है ना। तो जितने भी Experimental conclusion के बारे में हमने डिस्कस किया उसका एक quick recap, because that is very important. तो नेट नेट हमने इस पूरे एक्सपेरिमेंट से क्या समझा कि जो फोटो करंट है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इंटेंसिटी के साथ, ठीक है, हमने ये भी सीखा, ये भी जाना बेसिकली कि जो सैचुरेशन करंट होता है that is found to be proportional to the intensity. ठीक है, मतलब करंट बेसिकली चाहे फोटो करंट हो चाहे सैचुरेशन करंट हो, करंट किसके प्रोपोर्शनल है, इंटेंसिटी के। ठीक है, उसके बाद हमने क्या सीखा, जो Stopping Potential है that is independent of intensity. जहां Stopping Potential की बात करते हैं तो वो इंटेंसिटी से इंडिपेंडेंट है। ठीक है, Stopping Potential किस पे डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी पे। ठीक है, फ्रीक्वेंसी की जब हम बात करते हैं तो there exists a minimum frequency जिसे हम Threshold frequency कहते हैं for every material below which no photoelectric effect occurs. Okay, Stopping Potential की अगर बात करें तो Stopping Potential और maximum kinetic energy of photo electrons increases linearly with frequency. ठीक है, ये जो करंट है ना, फोटो करंट, ये इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करता है। और Stopping Potential यानी कि वी नॉट और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी यानी कि के मैक्स, ये दोनों ऐसी चीजें हैं क्योंकि ये दोनों आपस में भी लिंक्ड है, right. K max is equal to E V naught, ये दोनों ऐसी चीजें हैं जो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती हैं और ये इंटेंसिटी के इंडिपेंडेंट है। Photoelectric effect is an instantaneous process, मतलब ये इंस्टेंट पे होता है, मतलब it is not a continuous process, ये प्रोसेस हमेशा नहीं होते रहता है। जब light of a suitable frequency falls on a metal plate तो Electron एमिट होता है and that's when photoelectric effect occurs. ठीक है, तो ये हमारा ओवरऑल Experimental conclusion है। अब आगे हमें ये देखना होगा कि क्या इस Photoelectric effect को wave theory of light explain कर पाता है। तो बच्चों, इस टाइम तक हमें Photoelectric effect के एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशंस और कंक्लूजन्स अच्छे से समझ में आ चुका है, है ना। अब ऐसे सोचो कि जिस दौरान ये सारे एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन सामने आए, इस टाइम तक लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ये काफ़ी सेटिस्फैक्टरी तरीके से प्रूफ हो चुका था। क्यों? क्योंकि लाइट का जो वेव नेचर है इसके सपोर्ट में कई कई सारे कॉन्सेप्ट्स काफ़ी सेटिस्फैक्टरीली एक्सप्लेन कर दिए जा चुके थे, जैसे कि इंटरफेरेंस, जैसे कि डिफ्रैक्शन, जैसे कि पोलराइजेशन, और ये सारे ही ये सपोर्ट करते थे। किसको सपोर्ट करते थे? वेव नेचर ऑफ Radiation को सपोर्ट करते थे। ठीक है, तो अब सवाल ये आया, जो कि मैंने इस वीडियो के बिल्कुल शुरुआत में कहा था कि ठीक है, कोई बात नहीं, अगर Radiation एक वेव ही है, अगर Radiation में सिर्फ वेव नेचर है, तो Radiation के साथ होने वाली कोई भी फिनोमिनन को हम वेव थ्योरी ऑफ लाइट से एक्सप्लेन कर पाएंगे। ठीक है, तो अभी अभी हमने एक फिनोमिनन की बात की which is photoelectric effect. तो अब हमें ये देखना था कि क्या हम Photoelectric effect को वेव थ्योरी ऑफ लाइट से एक्सप्लेन कर पाते हैं। ठीक है, ये हमारा एजेंडा है।
ठीक है, तो वेव थ्योरी ऑफ लाइट ने बोला कि यार ये जो पूरा जो Photoelectric effect का जो फिनोमिनन है ना, ये एक इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है ही नहीं। जिस भी मेटल के ऊपर लाइट इंसिडेंट होती है, लाइट गिरती है, उस मेटल में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कंटिन्यूअसली लाइट में से एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा होता है। ठीक है, तो जितना ज़्यादा लाइट की इंटेंसिटी होगी उतना ही ज़्यादा एनर्जी ये लोग एब्जॉर्ब करेगा। तो देखो सबसे ही पहले इन्होंने एक पॉइंट बता दिया कि भाई Photoelectric effect जो है ना ये एक इंस्टेंटेनियस प्रोसेस नहीं है, जो कि सबसे पहला ऐसा पॉइंट था जिसने कॉन्ट्राडिक्ट किया हमारा जो अभी तक का एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशंस और कंक्लूजन था। दूसरा पॉइंट इन्होंने बोला कि अब चूंकि ऐसा था कि ये जो मेटल सरफेस पे जो इलेक्ट्रॉन्स है ये कंटिन्यूअसली एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहे हैं, इसका ये मतलब हुआ कि जो लाइट इंसिडेंट है उसकी इंटेंसिटी जितनी ज़्यादा, इलेक्ट्रॉन उतना ज़्यादा एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, राइट। तो इसका मतलब जो इलेक्ट्रॉन एमिट होगा यानी कि जो फोटो इलेक्ट्रॉन है उनकी जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होगी ये किस पे डिपेंडेंट होगी, इंटेंसिटी ऑफ लाइट पे। ठीक है, ऐसा वेव थ्योरी ने बोला। बट अगेन अभी तक हमने जो पढ़ा हमारा एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशंस, उसके अकॉर्डिंग जो काइनेटिक एनर्जी मैक्स होती है, जो maximum kinetic energy of photo electrons होती है, that does not depend on intensity of the incident light, right. तो ये दूसरा पॉइंट कॉन्ट्राडिक्ट हो गया। तीसरा point, wave theory of light ने बोला कि यार ये जो Threshold frequency का कॉन्सेप्ट है ना, इसकी तो ज़रूरत ही नहीं है यार। क्यों ज़रूरत नहीं है? ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पे अगर ध्यान से देखो कि भाई जो इंटेंसिटी है लाइट की, जो लाइट गिर रहा है उसकी इंटेंसिटी अगर बहुत स्ट्रांग हो तो उतने स्ट्रांग इंटेंसिटी से जो इलेक्ट्रॉन्स हैं मेटल के सरफेस पे वो बहुत हाई एनर्जी गेन कर लेंगे और उसी से वो मेटल के सरफेस को छोड़ के बाहर निकल आएंगे, राइट। क्योंकि वेव थ्योरी का तो यही नजरिया था, तो इनके अकॉर्डिंग कि Threshold frequency का कोई कॉन्सेप्ट चाहिए ही नहीं। तो अगेन ये तीसरा एक और ऐसा पॉइंट था जिसने कॉन्ट्राडिक्ट कर दिया जो हमारा एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन था उसको। ठीक है, तो इससे क्या प्रूव हुआ? अब भाई ये एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशंस तो हमें एक्सपेरिमेंटली मिल रहे थे, यानी कि वो सब कुछ हो रहा है, वो सब कुछ सच है, दे आर फैक्ट्स, राइट। इसका एक ही मतलब हुआ कि जो वेव थ्योरी ऑफ लाइट है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाई फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन के बेसिक फीचर्स को, और यहीं से आ गया क्या, particle theory of light. Einstein ने कर दिया था धमाका। आइंस्टाइन लेकर आए थे आइंस्टाइन्स फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन। तो आइंस्टाइन ने एक बहुत ही सेटिस्फैक्टरी एक्सप्लेनेशन दी Photoelectric effect की, using something different, using the particle nature of light. तो देखो आइंस्टाइन ने क्या कहा, 1905 में Albert Einstein proposed a radically new picture of electromagnetic radiation to explain photoelectric effect. और वो न्यू पिक्चर क्या थी? न्यू पिक्चर थी पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट। बिल्कुल एक नया अंदाज, एक नई चीज, एक नई थ्योरी, क्योंकि वेव थ्योरी ऑफ लाइट तो एक्सप्लेन कर नहीं पाई Photoelectric effect को। अब आप देखो कितनी ब्यूटीफुली आइंस्टाइन ने पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट के हेल्प से पूरे के पूरे Photoelectric effect को एक्सप्लेन किया, ठीक है। तो पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट ये कहती थी कि Radiation consists of discrete particles या फिर discrete units called quantum of energy of Radiation with energy h nu each, और इन्हें हम कहते हैं फोटॉन्स। मतलब सिंपल शब्दों में ये थ्योरी ये कहती है कि लाइट जो है ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स से बने हुए हैं, जिन पार्टिकल्स को हम कहते हैं फोटॉन, और हर एक फोटॉन का, हर एक फोटॉन का एनर्जी होता है एच न्यू। तो ऐसा है कि जब किसी ऑब्जेक्ट में लाइट फॉल कर रही है तो बेसिकली बहुत सारे फोटॉन्स उस पर फॉल कर रहे हैं, हर एक फोटॉन का एनर्जी है एच न्यू, ठीक है, क्लियर है? ओके, तो अब देखो आइंस्टाइन ने Photoelectric effect को एक्सप्लेन कैसे किया। तो अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन कि भाई Photoelectric effect में क्या हो रहा था, एक एमीटर था, एक कलेक्टर था, एमीटर पे लाइट फॉल कर रहा था, ठीक है। तो लेट अस से कि एमीटर पे जो लाइट फॉल किया that has energy h nu, ये मान लेते हैं, ठीक है। अब ये बात बताओ, ये एमीटर से Electron निकलेगा कब? मैंने बताया था Electron को हॉस्टल से निकालना इतना आसान नहीं है। कब निकलेगा Electron? जब आप उसको सफिशिएंट एनर्जी दोगे तभी ही वो निकलेगा वहां से, है ना। तो इसका मतलब है इस Electron को निकालने के लिए जो मिनिमम एनर्जी चाहिए उसे हम क्या कहते हैं, वर्क फंक्शन। वर्क फंक्शन को हम डिनोट करते हैं फाई नॉट से। ये सारी चीजें हमने पढ़ी थी। तो बेसिकली कहानी कुछ यूं है कि अगर ये जो एच न्यू है, अगर एच न्यू की वैल्यू फाई नॉट से ज्यादा है, मतलब Electron का जो वर्क फंक्शन है, वर्क फंक्शन मतलब जो मिनिमम एनर्जी चाहिए Electron को उस मेटल से निकालने के लिए, अगर उस मिनिमम एनर्जी से ज्यादा है ये एच न्यू, मतलब जो लाइट फॉल कर रहा है उसका एनर्जी अगर उससे ज्यादा है, तभी ही आपका Photoelectric Emission होगा, तभी ही Photoelectric effect होगा, क्योंकि तभी ही Electron एमिट होगा, राइट। अगर एच न्यू की वैल्यू फाई नॉट से कम है तब Photoelectric effect नहीं होगा। ये बात तो सबको समझ में आ रही है, राइट? ये दोनों केसेस सबको समझ में आ गया, ठीक है, ओके। अब मैंने बोला कि व्हाट इफ एच न्यू की वैल्यू जो है वो फाई नॉट के बराबर है, इसका मतलब है हमने जितनी एनर्जी दी एग्जैक्टली उतनी ही एनर्जी इस Electron को चाहिए मेटल से निकलने के लिए। तो भाई ऐसा सिचुएशन कुछ ऐसा हो जाएगा कि भाई Electron मेटल से निकल तो जाएगा, बट आगे जाने के लिए अब Electron के पास देयर इज नो एनर्जी, तो अब Electron भाग नहीं पाएगा। यानी कि ऐसे केस में बोलने को तो Electron मेटल से निकल जाएगा, बट Electron का जो काइनेटिक एनर्जी होगा that will be equal to zero, क्योंकि भाई काइनेटिक एनर्जी होगी कहाँ से, दौड़ेगा कहाँ से, एनर्जी बचा ही नहीं है उसके पास।
करेक्ट? तीनों केसेस समझ में आ गए अच्छे से, वेरी इंपॉर्टेंट, तो इसीलिए अच्छे से सुनो और समझो। अब पहले वाले केस पे फिर से फोकस करो कि भाई नहीं, जो एच न्यू था ना, ये जो एनर्जी Radiation ने दी वो ज्यादा था वर्क फंक्शन से। उस केस में क्या होगा कि ये जो एक्स्ट्रा एनर्जी है ना, मतलब एच न्यू में से फाई नॉट जितना वर्क फंक्शन को ओवरकम करने के लिए चाहिए वो तो कर लिया, but H nu is greater than phi naught, इसका मतलब फाई नॉट को ओवर करने के बाद भी थोड़ी एक्स्ट्रा एनर्जी बची है, उसी एक्स्ट्रा एनर्जी से Electron दौड़ेगा, राइट? तो इसका मतलब जो काइनेटिक एनर्जी होगी Electron की, that will be equal to h nu minus phi naught. ये एक सिंपल कहानी है, नथिंग एल्स, एक सिंपल सी कहानी है। यहाँ Electron बैठा है, ये निकल तभी पाएगा जब इसे कम से कम फाई नॉट एनर्जी मिले। आपने इसको एच न्यू एनर्जी दिया, अगर एच न्यू फाई नॉट से कम है तो Electron निकलेगा ही नहीं, कहानी खत्म। अगर एच न्यू फाई नॉट के बराबर है तो Electron निकल तो जाएगा बट दौड़ नहीं पाएगा, उसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी। अगर आपने एच न्यू ज्यादा दिया फाई नॉट से तो Electron निकलेगा भी और दौड़ेगा भी, तो Electron की काइनेटिक एनर्जी भी होगी, राइट? तो इसका मतलब मेरा एक्सप्रेशन क्या होगा, तो मेरा एक्सप्रेशन हो जाएगा कि ये जो काइनेटिक एनर्जी के मैक्स हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, h nu minus phi naught. किसी को कोई डाउट, अगर ये इक्वेशन रटोगे तो बहुत बुरा होगा। जितनी कहानी मैंने बताई उस कहानी के ऊपर बेस करके ये इक्वेशन आपके दिमाग में छप जाना चाहिए, ठीक है। Electron की काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, जितना तुमने एनर्जी दिया विच इज एच न्यू, उसमें से कुछ तो उसका फाई नॉट तो उसका वर्क फंक्शन ओवरकम करने में चला गया, तो जो बचा हुआ एक्स्ट्रा एनर्जी था उसी एनर्जी से Electron दौड़ेगा, that is the kinetic energy of the Electron, ठीक है। तो इसको अगर मैं थोड़ा सा और सजा के लिखूं तो ये हो जाएगा h nu is equal to phi naught plus K max. और ये क्या है, this is called Einstein's photoelectric equation. And सबसे मजेदार बात यह है कि आइंस्टाइन के इस photoelectric इक्वेशन के हेल्प से हम Photoelectric effect के जितने एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशंस थे वो सारे के सारे प्रूव कर देंगे। तो मेन फंडा ये है कि आपका ये आइंस्टाइन्स फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन का फंडा होना चाहिए क्रिस्टल क्लियर, तभी जाके आगे की बातें समझ आएंगी। तो चलो बच्चों, अब हम लोग ये देखने वाले हैं कि किस तरीके से आइंस्टाइन ने अपने आइंस्टाइन्स फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन के हेल्प से Photoelectric effect के सारे एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशंस को प्रूव किया, ठीक है। तो सबसे पहला ऑब्जर्वेशन था photo current is directly proportional to the intensity of incident light. तो इसे आइंस्टाइन ने कैसे एक्सप्लेन किया? आइंस्टाइन ने बोला इंटेंसिटी अगर ज़्यादा है इंसिडेंट लाइट की, इसका मतलब नंबर ऑफ फोटॉन्स उसमें ज़्यादा है। अब नंबर ऑफ फोटॉन्स अगर ज़्यादा होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि जो number of photo electrons emit होंगे वो भी ज़्यादा होंगे। नंबर ऑफ फोटो Electron ज़्यादा होंगे तो फोटो करंट ज़्यादा होगा, है ना।
अब चलते हैं सेकेंड वाले पॉइंट पे, विच टोल्ड कि saturation current is found to be proportional to the intensity of incident radiation. अब भाई फोटो करंट अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इंटेंसिटी की, तो जाहिर सी बात है सैचुरेशन करंट भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ही होगा, है ना। तीसरा पॉइंट था, there exists a threshold frequency for every material below which no photoelectric effect takes place. Her material के लिए एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी की वैल्यू होती है जिसके नीचे Photoelectric effect होता ही नहीं है। इसको कैसे एक्सप्लेन किया आइंस्टाइन ने? देखो, आइंस्टाइन के थ्योरी के हिसाब से एक वैल्यू होती है एच न्यू, ठीक है, मतलब जितनी एनर्जी की Radiation उस पर गिर रही है मेटल प्लेट पे। अगर इस एच न्यू की वैल्यू फाई नॉट के बराबर हो, फाई नॉट क्या है? मेटल का वर्क फंक्शन, ठीक है, अगर एच न्यू फाई नॉट के एग्जैक्ट बराबर हो तो वैसे केस में क्या होता है, मैंने पहले भी डिस्कस किया था कि Electron मेटल से निकल तो आता है बट उसके पास काइनेटिक एनर्जी होती नहीं है दौड़ने के लिए, है ना। तो इसका मतलब अगर इस एच न्यू की वैल्यू फाई नॉट से कम हो जाए तो उस केस में क्या होगा, फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होगा ही नहीं। यानी कि न्यू की वैल्यू कम से कम इतनी होनी चाहिए कि H nu is equal to phi naught, ताकि फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन हो सके। तो इस न्यू को हम न्यू नॉट से डिनोट कर सकते हैं and this nu naught is threshold frequency. Clear है? तो इसका मतलब आइंस्टाइन के इक्वेशन को हम एक और तरीके से लिख सकते हैं। यहाँ पे हम फाई नॉट के बदले में एच न्यू नॉट भी लिख सकते हैं in terms of threshold frequency. तो इसे हम लिख सकते हैं H nu naught plus K max. अगर आप चाहते हो कि भाई आप आइंस्टाइन का इक्वेशन ऐसे लिखो जिसमें Threshold frequency का टर्म हो, तो आप उसे इस तरीके से भी लिख सकते हो, है ना। तो चलो इसका अगला पॉइंट देखते हैं। फोर्थ पॉइंट कहता है stopping potential is independent of intensity of incident radiation. मतलब जो Stopping Potential वी नॉट है, राइट, वी नॉट के बारे में हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था कि V naught, E V naught is equal to क्या होता है, के मैक्स होता है, है ना। ये हमने पढ़ा था कि भाई जिस टाइम पे जो भी फोटो Electron सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक होता है उसका जो मैक्सिमम पॉसिबल एनर्जी है, that energy is corresponding to the stopping potential. क्योंकि जब Stopping Potential से ज़्यादा पोटेंशियल हो जाती है तो भैया कोई भी Electron अब कलेक्टर पे पहुंच ही नहीं पाता है, है ना। तो अब मैथमेटिकली देखो, वी नॉट के मैक्स पे डिपेंडेंट है, के मैक्स किस पे डिपेंडेंट है, फ्रीक्वेंसी पे। तो इसीलिए Stopping Potential फ्रीक्वेंसी पे डिपेंडेंट होता है, बट इसका इंटेंसिटी से कोई लेना देना नहीं होता है। Fifth point, stopping potential and max kinetic energy of photoelectron increases linearly with frequency. Now this is very very important. ये पॉइंट कह रहा था कि जो के मैक्स होता है और जो Stopping Potential वी नॉट जो होता है और जो maximum kinetic energy K max होता है, इन दोनों का फ्रीक्वेंसी के साथ जो रिलेशन होता है that is a linear relationship. मतलब जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा वैसे वैसे Stopping Potential बढ़ेगा। बट ये आइंस्टाइन ने प्रूव कैसे किया? मैथमेटिकली अपने इक्वेशन से। देखो कैसे किया।
अच्छा, ये तो सबको पता था कि ई वी नॉट जो है that is equal to K max, ठीक है। अब इसमें आइंस्टाइन ने अपने इक्वेशन के हिसाब से वैल्यूज डाली। उसने क्या किया, उसने कहा कि मैं लिख सकता हूँ कि E V naught is equal to K max के बदले में मैं यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, के मैक्स के बदले में H nu minus H nu naught. तो यानी कि मैं लिख सकता हूँ V naught is equal to H by E nu minus H nu naught by E, ठीक है। अब इस इक्वेशन को ध्यान से देखो, क्या ये equation y is equal to m x plus c के फॉर्म में नहीं है? और हमें क्या पता है y is equal to m x plus c जो है that is the equation for a straight line, ठीक है। कोई भी दो क्वांटिटीज के बीच में अगर हम ग्राफ प्लॉट करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर let us suppose कि हम y axis में ले लेते हैं v naught को, क्योंकि यहाँ पे v naught देखो y की जगह पे है और x की जगह पे क्या है, न्यू है, तो फ्रीक्वेंसी को ले लिया y axis के अबाउट, ठीक है। अगर मुझे ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन मिलता है, इसका मतलब v naught जो है ये फ्रीक्वेंसी से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, है ना। तो देखो वैसा ही कुछ होगा, इसका मतलब इनका जो स्ट्रेट लाइन हमें मिलेगा, स्ट्रेट लाइन का स्लोप हो जाएगा h बाई ई और इसका इंटरसेप्ट हो जाएगा h nu naught by E. Negative है, इसका मतलब नेगेटिव इंटरसेप्ट है, विच मीन्स अगर न्यू की वैल्यू जीरो होती है तो we not की वैल्यू कितनी होगी, minus h nu naught by E. तो न्यू की वैल्यू जीरो मतलब we not की वैल्यू ऐसे नेगेटिव एक्सिस पे होगी, राइट। तो यहाँ से हम एक ऐसा स्ट्रेट लाइन बना सकते हैं। सो बेसिकली ये जो इंटरसेप्ट है that is given by h nu naught by E और ये जो स्ट्रेट लाइन है इसका slope is given by h by E, ठीक है। तो इस तरीके से आइंस्टाइन ने देखो कितने बेहतरीन तरीके से उन्होंने प्रूव कर दिया कि भाई हमारा जो इक्वेशन है उसके हेल्प से हमने इस फिफ्थ पॉइंट को भी प्रूव कर दिया। And finally, the last point which said that photoelectric effect is an instantaneous process, which was also true with Einstein's explanation on photoelectric effect. तो आइंस्टाइन के इतने satisfactory explanation on photoelectric effect ने बिल्कुल स्टैंप लगा दिया on the particle nature of light, और हम सबने ये मान लिया कि light consists of discrete particles जिन्हें हम कहते हैं फोटॉन्स। तो बच्चों आइंस्टाइन जी ने ये तो बता दिया कि भाई Radiation में डुअल नेचर है, बट इसी के साथ साथ फोटोन का पिक्चर भी सामने आया। अब Radiation के अंदर क्या थे, छोटे छोटे पार्टिकल्स जिनका नाम था फोटोन। तो फोटोन के बारे में हमें क्या क्या बातें पता चली? देखो हमें सबसे पहले तो ये पता चला कि Radiation behaves as if it is made up of particles when it interacts with matter. मतलब Radiation जब मैटर के साथ इंटरैक्ट करता है तो वो जैसे नहीं वो कहते हैं जब जहाँ हो तब वहाँ के जैसे एडजस्ट हो जाओ, तो कुछ वैसा ही हालत Radiation का है। जब वो मैटर के साथ इंटरैक्ट करता है तो वो खुद भी पार्टिकल नेचर अपना शो करता है, ठीक है। तो उस समय वो ऐसे बिहेव करता है जैसे, जैसे कि it is made up of particles called photons. Photons की अगर बात करें तो energy of each photon is considered to be h nu, जहां पे nu is the frequency and h is Planck's constant.
Momentum of each photon की अगर बात करें तो that is equal to h nu by c, ठीक है, where c is the velocity of light. अगर हम फोटॉन्स की बात करें तो all photons of a radiation of same frequency have same energy and momentum. अगर हम एक पर्टिकुलर Radiation की बात कर रहे हैं तो उस Radiation में जितने भी फोटॉन्स हैं उन सारे फोटॉन्स में सेम एनर्जी और सेम मोमेंटम है। Energy and momentum of photon is independent of intensity of incident light. ठीक है, मतलब ऐसे समझ लो ना, इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी का ना 36 का आंकड़ा है। जो भी चीज़ फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है वो इंटेंसिटी पे नहीं करती, जो इंटेंसिटी पे डिपेंड करती है वो फ्रीक्वेंसी पे नहीं करती है। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे हम देख रहे हैं कि एनर्जी फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड कर रही है, मोमेंटम फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड कर रही है, तो इसीलिए ये सारी चीज़ें इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं करती हैं। फोटॉन्स आर इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, इनमें पॉजिटिव या नेगेटिव कोई चार्ज नहीं होता है। इन फोटोन पार्टिकल कोलिजन, जब एक फोटोन एक पार्टिकल से कोलाइड करता है उस समय total energy is conserved, energy conservation true रहता है। Total momentum is conserved, momentum conservation भी ट्रू रहता है। नंबर ऑफ फोटॉन्स मे और मे नॉट बी कंजर्व्ड, लेकिन कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स कोलिजन से पहले थे और कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स कोलिजन के बाद हैं वो भले ही कंजर्व्ड नहीं रह सकते हैं। तो भाई इस पूरे डिस्कशन से फाइनली हम अपने कंक्लूडिंग स्टेटमेंट पर आ पहुंचते हैं कि Radiation जो है इसका डुअल नेचर होता है, इसका डबल रोल होता है। डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशन ये वेव की तरह बिहेव करता है, again based on the condition ये पार्टिकल की तरह भी बिहेव करता है। तो भाई इस बात से तो हम कन्विंस्ड हो चुके हैं पूरी तरह कि चाहे Radiation हो या फिर मैटर, दोनों में होता है डुअल नेचर, कभी पार्टिकल तो कभी वेव। तो अभी तक तो हम डिस्कस कर रहे थे Radiation के पार्टिकल नेचर के बारे में, अब हम डिस्कस करेंगे मैटर के वेव नेचर के बारे में, क्योंकि मैटर में पार्टिकल नेचर है वो तो सबको पता ही है कि भाई मैटर के अंदर पार्टिकल्स होते हैं, बट मैटर में वेव नेचर है पता है? अब है पता क्योंकि we are convinced about the dual nature, but let's talk about de Broglie's hypothesis. तो डी ब्रॉय नाम के एक साइंटिस्ट ने एक हाइपोथेसिस दी कि अगर हमारे पास एक पार्टिकल है जिसका मास m है जो मूव कर रहा है विद वेलोसिटी v, तो इस पार्टिकल के साथ एसोसिएटेड होगा, this particle will behave like a wave under suitable conditions, और ये जो वेव होगा इस वेव की वेवलेंथ दी जाएगी by this expression lambda is equal to h by mv. Mv is mass into velocity, which is nothing but linear momentum p. So lambda is equal to h by p and this is de Broglie's hypothesis. तो डी ब्रॉय ने बोला कि ये जो वेव एसोसिएटेड होता है मैटर के साथ, इसके लिए एक अलग नाम रख दिया गया which is called matter wave. अब यहाँ पर हमारे दिमाग में एक सवाल आ जाता है कि यार मैटर तो हमारे आसपास इतनी सारी चीज़ें हैं, बिकॉज हमें पता है anything that occupy space and has mass is matter. तो हमारे आसपास जितनी भी चीज़ें दिख रही है, चाहे ये टेबल है, ये चेयर है, ये फैन है, ये घर है, मैं हूँ, सब कुछ मैटर है, राइट। बट ये जो चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें जो है वेव लाइक प्रॉपर्टी शो तो नहीं करती हैं, हमें तो कुछ ऐसा इनमें वेव लाइक प्रॉपर्टी दिखता नहीं है, राइट। ये सारे पार्टिकल की तरह ही बिहेव करते हैं, ऐसा क्यों?
ऐसा इसलिए क्योंकि अगर हम डी ब्रॉय के हाइपोथेसिस को थोड़ा ध्यान से देखें तो ये कहता है कि जो मैटर वेव है, राइट, मतलब मैटर से एसोसिएटेड जो वेव है उसका वेवलेंथ हम कैसे देख पाते हैं, lambda is equal to H by M V. मतलब ये जो वेवलेंथ है this is inversely proportional to mass. तो अगर हम मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स की बातें कर रहे हैं, अगर हम बड़े ऑब्जेक्ट्स की बात कर रहे हैं तो उनका मास ज़्यादा है, उसकी वजह से उनका वेवलेंथ क्या हो जाएगा, बहुत कम। तो यानी कि उनके एसोसिएटेड जो बड़े ऑब्जेक्ट्स हमारे आसपास है जिनको हम देख पाते हैं वो बड़े हैं, उनका मास ज़्यादा है, तो उनसे एसोसिएटेड मैटर वेव का जो वेवलेंथ है that is so small that it is beyond any measurement. लेकिन वहीं अगर हम सब एटॉमिक डोमेन में चले जाएं जहां पर एकदम छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो हमें वैसे आमतौर पर दिखते नहीं हैं, जैसे Electron, तो वैसे केसेस में क्या है, जो लैम्डा की वैल्यू है वो सिग्निफिकेंट होती है, वो मेजरेबल होती है, और वैसे केसेस में जो वेव नेचर है दैट इज आल्सो सिग्निफिकेंट। तो बच्चों डी ब्रॉय हाइपोथेसिस जब हम डिस्कस करते हैं तो यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट हमारे सामने आती है, वो ये है कि matter waves associated with an electron could be verified by crystal diffraction experiments analogous to X-ray diffraction. Statement काफ़ी भारी भरकम लगा, लेकिन अगर हम इसे मैथमेटिकली देखेंगे तो बहुत आसान लगेगा। ठीक है, मान लो हमारे पास एक Electron है जिसका चार्ज ई है, मास m है, हमने उसे, वो रेस्ट पे था और हमने उसे एक्सेलरेट कराया through a potential difference V। ठीक है, तो अब इस Electron की जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो क्या हो जाएगी, जितना वर्क डन इस पे होगा by the electric field, that means E V. Kinetic energy of the electron को हम लिख सकते हैं half M V square, this is equal to E V. इसे अगर मुझे मोमेंटम के टर्म्स में लिखना हो तो हम क्या लिख सकते हैं, हमें पता है मोमेंटम क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। तो एम स्क्वायर वी स्क्वायर को हम लिख सकते हैं पी स्क्वायर, तो फिर एम वी स्क्वायर को हम लिख सकते हैं पी स्क्वायर बाई एम। ठीक है, ऐसा हम कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं one by two P square by M is equal to E V. तो यहाँ से मैं लिख सकती हूँ P square is equal to two M E V, और मैं कह सकती हूँ P is equal to root over two M E V. ठीक है, बट बात किसकी हो रही है, बात हो रही है मैटर वेव्स की। मैटर वेव्स की बात हो रही है मतलब उसकी वेवलेंथ की बात करेंगे हम। तो चलो वेवलेंथ की बात करेंगे, और वेवलेंथ मैटर वेव की अगर हमें बात करनी हो तो बात करनी पड़ेगी डी ब्रॉय हाइपोथेसिस की। So lambda will be equal to H by P. तो ये हो जाएगा एच डिवाइडेड बाई पी की जो वैल्यू हमने निकाली थी which is root over two M E V.
करेक्ट। अब इसमें बहुत सारे कॉन्स्टेंट्स हैं, एच प्लैंक्स कांस्टेंट है, मास ऑफ Electron हमें पता है, चार्ज ऑन Electron हमें पता है। तो इन सारे कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू अगर हम डाल देते हैं तो हमें क्या मिलता है, lambda is equal to 1.227 divided by root over V, ठीक है, इतना नैनोमीटर। अब अगर यहाँ पे हम एक 120 वोल्ट एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल की बात करें, यानी कि V की वैल्यू अगर हम 120 डाल देते हैं तो लैम्डा की जो वैल्यू निकल के आती है that is of the same order as the spacing of the atomic planes in a crystal. तो इसीलिए ये कहा गया था कि क्रिस्टल डिफ्रैक्शन एक्सपेरिमेंट्स से ही हम यहाँ पे मैटर वेव्स को वेरीफाई कर सकते हैं, क्योंकि इनकी जो स्पेसिंग है, इनका जो वेवलेंथ है, मैटर वेव से एसोसिएटेड जो वेवलेंथ है और क्रिस्टल में जो एटॉमिक प्लेन्स की स्पेसिंग है, they are of the same order. तो अब जब हम मैटर के वेव नेचर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एक और प्रिंसिपल आ जाता है पिक्चर में, which is called Heisenberg's uncertainty principle. जी हाँ, इस प्रिंसिपल को हमने केमिस्ट्री में काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है और ये प्रिंसिपल ये कहता है कि it is impossible to determine position and momentum of a particle simultaneously with accuracy. मतलब एक ही टाइम पर पोजीशन और मोमेंटम दोनों को हम एक्यूरेटली डिटरमाइन कर ही नहीं सकते हैं। सो मैथमेटिकली इसे हम लिख सकते हैं like this, delta x delta p is approximately equal to h by two pi. तो चलो बच्चों देखते हैं अगला सवाल। अब अगला सवाल हमने ले लिया है डी ब्रॉय हाइपोथेसिस से, ठीक है। तो ये सवाल कहता है कि a proton and an electron have same de Broglie wavelength, ठीक है। मतलब एक प्रोटॉन का जो डी ब्रॉय वेवलेंथ है और एक Electron का जो डी ब्रॉय वेवलेंथ है, दोनों बराबर है। Which of them moves fast and which possess more kinetic energy, कि कौन ज़्यादा तेजी से मूव कर रहा है, मतलब किसका वेलोसिटी ज़्यादा है। अब डी ब्रॉय हाइपोथेसिस से हमें पता है lambda is equal to h by m v, तो h by m p v p हो जाएगा, mass of proton into velocity of proton. Similarly इधर हो जाएगा h by m e v e, ठीक है। तो अब एच एच तो भाई दोनों तरफ कैंसिल आउट हो गया लेट्स से। तो ये क्या हो जाएगा, अगर मैं वी ई को इधर लेके आऊँ तो मैं कह सकती हूँ V E by V P will be equal to, इधर आ जाएगा M P by M E, ठीक है। अब देखो मास ऑफ प्रोटॉन और Electron में हमें क्या पता है कि mass of proton is greater than mass of electron. इसका मतलब mass of proton by mass of electron is greater than one. तो इसका मतलब V E by V P, और V E by V P क्या है, M P by M E के बराबर है, तो V E by V P is greater than one, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है, कौन सा बड़ा होगा, V E is greater than V P, यानी कि कौन ज़्यादा फास्ट मूव करेगा, Electron ज़्यादा फास्ट मूव करेगा, ठीक है। एक पार्ट तो सॉल्व हो गया। दूसरा पार्ट कह रहा है कि which possesses more kinetic energy, kinetic energy किसकी ज़्यादा होगी। तो अब काइनेटिक एनर्जी की जब बात कर रहे हैं, लेट अस टॉक अबाउट एक पार्टिकल पहले। Let's say kinetic energy of proton क्या हो जाएगा, half into mass of proton into velocity of proton का स्क्वायर।
यही हो जाएगा, ठीक है। अब हमें, हम इसको क्या लिख सकते हैं, को हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं M P into V P into V P, ठीक है। हम क्या करना चाह रहे हैं, हम काइनेटिक एनर्जी के साथ एक डायरेक्ट रिलेशनशिप निकाल के लाना चाह रहे हैं लैम्डा का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लैम्डा को लेके आना चाह रही हूँ। लैम्डा होता क्या है, lambda according to de Broglie hypothesis is equal to H by M P V P, ये हो जाएगा लैम्डा पी, है ना। तो एम पी वी पी के जगह मैं लिख सकती हूँ एच बाई लैम्डा पी, तो इस यहाँ पे मैं लिख सकती हूँ H by lambda P into V P, ठीक है, मैं ये लिख सकती हूँ। तो यानी कि मैं कह सकती हूँ कि lambda P will be equal to lambda P को इधर लेके जाते हैं तो ये हो जाएगा H V P divided by two K P, ठीक है। मैं ऐसा बोल सकती हूँ, बिल्कुल बोल सकती हूँ। So in a similar way, similarly मैं लिख सकती हूँ कि lambda E is equal to H V E divided by two K E, लिख सकती हूँ मैं, ठीक है। अब according to question lambda P is equal to lambda E, ये दोनों बराबर है, यानी कि H V P divided by two K P is equal to H V E divided by two K E. H by two H by two cancel हो जाएगा, तो हम क्या लिख सकते हैं, K E by K P is equal to V E by V P. अभी अभी हमने क्या देखा, V E by V P is greater than one, यहाँ पे यही देखा ना हमने, V E by V P is greater than one. इसका मतलब के ई बाई के पी, इसका मतलब K E by K P will be greater than one, therefore K E will be greater than K P, यानी कि kinetic energy of electron will be greater than the kinetic energy of proton. तो बच्चा पार्टी इसी के साथ हम आ पहुंचे हैं इस वीडियो के एंड तक, और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस पूरे वीडियो को देखने के बाद आपके कॉन्सेप्ट्स हुए होंगे क्रिस्टल क्लियर, और अगर ऐसा हुआ है तो कमेंट्स में ज़रूर लिखना कि कॉन्सेप्ट हुआ क्रिस्टल क्लियर। मैं आपको जल्दी ही मिलती हूँ एक और धमाकेदार वीडियो के साथ बहुत ही जल्द। तब तक के लिए stay home, stay safe, take care, bye bye.